Hi guys, welcome to my YouTube channel MBA Pathshala. मेरे YouTube channel MBA Pathshala पर आप सभी लोगों का स्वागत है। और स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। हम लोग एक्चुअल में Geometry के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कवर कर रहे हैं और कौन से ईयर के कवर कर रहे हैं हम लोग 2021 के, ठीक है। तो दो क्वेश्चंस मैं ऑलरेडी इससे पहले वाली वीडियो में कवर करा चुका हूँ। थर्ड और फोर्थ क्वेश्चन करते हैं इस वीडियो में बच्चे, ठीक है। छोटी सी इन्फॉर्मेशन मेरे बारे में है, ठीक है। अगर आप लोगों ने हमारा official Telegram channel MBA Pathshala join नहीं करा है तो आप लोग इसको ज्वाइन कर लेना। कमेंट सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को इसका लिंक मिल जाएगा, ठीक है। सो फर्स्ट क्वेश्चन हम लोगों ने लास्ट वीडियो में कवर कर लिया था, सेकंड भी। Now moving to the third question. This is our third question and this is also from regular hexagon, ठीक है। दोनों ये भी स्लॉट वन में क्वेश्चन आया था और सेकंड क्वेश्चन जो रेगुलर हेक्सागन वाला किया था वो भी स्लॉट वन में आया था। The length of each side of a regular hexagon A B C D E F is 2 centimetre. एक रेगुलर हेक्सागन बना लेते हैं। ये हमारे पास एक रेगुलर हेक्सागन है, ठीक है। इसके वर्टाइसेस का नाम रख लेते हैं A B C D E F. A B C D F 2 centimetre. If T is the midpoint of CD, if T is the midpoint of CD, T is the midpoint of CD, ठीक है। Then the length of AT, then the length of AT, AT का लेंथ कितना होगा मुझसे पूछा जा रहा है। Then the length of AT, this is AT guys, ये AT है हमारे पास, ठीक है। एक मिनट, AT सही नहीं बना, ठीक है, AT, AT सही नहीं बन पा रहा है, जस्ट अ मिनट। हाँ, AT को क्या हो गया, now AT fine, now everything fine ना। चलिए, सो रेगुलर हेक्सागन की जो साइड है बच्चे वो कितना है, 2 सेंटीमीटर, ये भी 2 सेंटीमीटर है। टी मिड पॉइंट है CD का, it is mentioned in the question, T is the mid point of CD। तो ये 2 था तो ये भी 1 होगा, इधर ये भी 1 होगा, बहुत अच्छी बात है। And then the length of AT, AT का लेंथ बताना है। सबसे पहले बड़ी सिंपल सी बात मैं आप लोग बताऊं, रेगुलर हेक्सागन का जो ईच इंटीरियर एंगल होता है, रेगुलर हेक्सागन के इंटीरियर एंगल्स का सम कैसे निकालते हैं हम, n minus two into one eighty. This is the sum of all interior angles of regular hexagon. N six है, सिक्स माइनस टू कितना होता है, फोर इंटू वन ट्वेंटी। ये सभी के छह के छह इंटीरियर एंगल्स का सम है। छह से डिवाइड कर दोगे तो एक एंगल पता लग जाएगा 120 डिग्री का। ईच इंटीरियर एंगल कितना डिग्री का, 120 डिग्री का, यानी कि ये कितना हमारे पास 120 है। अगर मैं यहां से ए से सी को मिला देता हूं, ये 120 है इन ट्रायंगल ए बी सी, ये 120 है हमारे पास, ये 2 है और ये भी 2 है, ये 2 है, ये भी 2 है, तो angle opposite to equal sides are equal बच्चे, ये भी 30 होगा और ये भी 30 होगा। ये पूरा 120 है, ये 30 है, तो कितना बचा है, 90 बचा। 90 बचा तो एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया यहाँ पर। तो मैं बोल सकता हूं जो 80 का स्क्वायर होगा वो बराबर होगा AC square plus C T square, AC square plus C T square. ये बात I think आपको समझ में आनी चाहिए। ए सी टी, ए सी टी एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें सी मेरा 90 डिग्री आया, सी 90 डिग्री है तो बच्चे 80 का स्क्वायर बराबर होगा AC square plus C T square. Pythagoras theorem का यूज करने वाले हैं अपन लोग, ठीक है। मुझे ये बताइए आप लोग, बच्चे ये टू है, ये भी टू है, तो यहां से एसी कितना होगा, या तो आप लोग यहां पे कोसाइन फॉर्मूला लगा लीजिए, ठीक है, कोसाइन फॉर्मूला आप लोगों को पता होगा, या 90 60 वाला रेशियो यूज कर लें, ठीक है। एक्चुअल में होता क्या है, अगर हमारे पास कोई भी ट्रायंगल है, ये 60 है, ये 30 है और ये 90 है, तो 30 के सामने वाली साइड 1, 60 के सामने वाली साइड रूट थ्री, 90 के सामने वाली साइड 2, ये रेशियो होता है साइड्स का। अगर किसी ट्रायंगल में तीनों एंगल 30, 60, 90 है, तो 30 के सामने वाला एंगल अगर 1 होगा तो 60 के सामने वाला साइड रूट थ्री होगा और 90 के सामने वाला साइड कितना होगा, 2 होगा। ये आप लोगों को पता होना चाहिए। ये साइड्स का रेशियो है। हो सकता है कल को ये साइड 10 हो, ये 10 होगी तो 1 का वैल्यू 10 है तो रूट थ्री का वैल्यू 10 रूट थ्री होगा, 1 का वैल्यू 10 है तो 2 का वैल्यू 20 होगा, तब साइड्स ये होंगी। ये रेशियो होता है साइड्स का, ठीक है। तो यहां पर देखो जरा, मैंने इसको ड्रॉ कर दिया, मैंने यहां से परपेंडिकुलर ड्रॉ करा, तो ये भी इधर 90, इधर 90, 90, 90, ये वाली साइड, ये वाली साइड, एंगल एंगल, तो दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट, ये भी 60 इधर, ये भी 60। अब जरा ये वाला ट्रायंगल देखो, ए बी, ये वाला राइट एंगल ट्रायंगल है, आपको पता है 30 के सामने 1 होता है, 60 के सामने रूट थ्री होता है, 90 के सामने 2 होता है। एक्चुअल में भी 2 है और हमारे अकॉर्डिंग भी 2 होता है। 30 के सामने 1 होता है, 60 के इस वाले ट्रायंगल पे फोकस करो, इस वाले ट्रायंगल पे 30 के सामने 1, 60 के सामने रूट थ्री, 90 के सामने 2, एक्चुअल में भी 2, हमारे रेशियो के अकॉर्डिंग भी 2, तो एक्चुअल में ये वाला लेंथ रूट थ्री होगा, ये वाला लेंथ कितना होगा, ये भी रूट थ्री होगा, एक जैसे ही तो ट्रायंगल है इधर ये दोनों के दोनों, 60, 30 के सामने 1, 60 के सामने रूट थ्री, 90 के सामने 2, तो ये भी रूट थ्री होगा। अब ये पूरा कितना हो गया, AC root AC two root three हो गया, सीटी 1 है तो 80 का वैल्यू निकालना is not a big deal. AC कितना आ रहा है, two root three, two root three का स्क्वायर कर लेना, प्लस सीटी कितना आ रहा है 1, 1 का स्क्वायर कर लेना, इधर कितना आ रहा है ये 80 स्क्वायर आ रहा है, यहां से 80 का जो वैल्यू आएगा ना 12 प्लस 1 13, रूट तेरह, आंसर खत्म। बाबू क्वेश्चन था ये तो, बाबू बोले तो इजी क्वेश्चन था ये तो, root thirteen is the correct answer. This is our CAT 2021 actual question bro, ठीक है, ये CAT 2021 का एक्चुअल क्वेश्चन है, ठीक है। तुम लेवल देख पा रहे हो कैट के लेवल क्वेश्चंस का लेवल, कैट के क्वेश्चंस का लेवल, ये मत कहना सर आपने एक पेपर पे कैसे जज कर लिया कैट में इजी क्वेश्चंस आ रहे हैं। भैया मैंने अपने Youtube Channel पर 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20 सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करा रखे हैं, कराने के बाद ये बात बोल रहा हूं मैं, ठीक है। Playlist चेक कर लेना प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, ठीक है, वहां से पढ़ लेना बाकी। चलिए फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं, ये रहा। Sides AB and CD of trapezium, AB and CD of a trapezium ABCD are parallel, AB और CD parallel है। AB being the smaller side, AB smaller side है, ओके, मान लो चलो ये AB है, ट्रेपेजियम बना दिया मैंने, ठीक है।
ये ए है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, ठीक है। Sides AB and CD of a trapezium ABCD are parallel with AB being the smaller side. P is the midpoint of CD. P is the midpoint of CD and ABPD, ABPD is a parallelogram. ABPD is a parallelogram. ये पैरेललोग्राम है, ऐसा मैं नहीं बोल रहा, क्वेश्चन बोला जा रहा है। कभी तुम बोलो सर आपने ऐसा बोला है, ऐसा मैं नहीं बोल रहा, क्वेश्चन बोला जा रहा है। तो A B P D parallelogram है, ये वाली साइड इसके पैरेलल होगी, ये वाली साइड इसके पैरेलल होगी, बहुत अच्छी बात है। ये पैरेललोग्राम है तो इसका डायगोनल होगा, बहुत अच्छी बात है, बना लिया ऐसे, ठीक है। हाँ, if the difference between the areas of the parallelogram A B P D and triangle B P C, parallelogram A B P D और ट्रायंगल बी पी सी का जो डिफरेंस आ रहा है एरिया का वो 10 आ रहा है, then the area in square centimetre of the trapezium ABCD, trapezium ABCD का एरिया हमारे पास कितना होगा, ये मुझसे पूछा जा रहा है, ठीक है। देखो बड़ा इजी क्वेश्चन है, ऑरली करने लायक क्वेश्चन है, सही बताऊं तो मैं आपको ध्यान से देखो। पी के बारे में कुछ बोला गया था, P is the mid point of CD. बचपन में एक थ्योरम पढ़ी थी क्वाड्रिलेटरल में, triangles on the same base and between the same parallel are equal in area, याद है? Triangles on the same base and between the same parallel are equal in area. आप बोलोगे ऐसे हंस क्यों रहे हो सर बताते हुए, क्योंकि शर्म आ रही है इतना इजी क्वेश्चन कराते हुए। पी मिड पॉइंट है, पी मिड पॉइंट है तो डीपी और सीपी, डीपी और सीपी इक्वल होंगे क्या? डीपी और सीपी इक्वल होंगे क्या? अगर डीपी का वैल्यू 5 सेंटीमीटर है तो सीपी का वैल्यू भी 5 सेंटीमीटर होगा। नाउ ये जो ट्रायंगल एबीसीडी के पैरेलल है, ऐसा बोला जा रहा है AB and CD of a trapezium ABCD are parallel, ये इसके पैरेलल है, तो ये वाली लाइन इसके भी पैरेलल होगी, ये वाली लाइन इसके भी पैरेलल है, तो triangle ADP and triangle BPC, triangle ADP, triangle BPC, these are the two triangles on the same base and between the same parallel. तो ADP and BPC का एरिया इक्वल होगा, क्योंकि यार दोनों का बेस सेम है। आप कहोगे सर कहां बेस सेम है, इसका बेस ये रहा, इसका बेस ये रहा, अरे दिखने में अलग अलग है बट वैल्यू सेम है, दिखने में अलग अलग है बट वैल्यू सेम है। जितना इसका वैल्यू होगा उतना ही इसका वैल्यू होगा, क्योंकि पी मिड पॉइंट है। तो triangles on the same base and between the same parallel are equal in area. तो मेरा पॉइंट ये है कहने का बच्चे, अगर इसका एरिया ए होगा ना तो इसका एरिया भी ए होगा। बताओ जरा, यहां तक की बात समझ में आ रही होगी। Triangles on the same base and between the same parallel are equal in area. Now A B P D, Now A B P D is a parallelogram. A B P D क्या है बच्चे? पैरेललोग्राम है। ए बी पी डी एक पैरेललोग्राम है। पैरेललोग्राम का जो डायगोनल होता है ना, जो पैरेललोग्राम का डायगोनल होता है वो पूरे पैरेललोग्राम को दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देता है। Diagonal of a parallelogram divides it into two parts of equal areas. तो ये ए बी पी डी का डायगोनल है एपी। एपी अगर डायगोनल है तो इधर ए होगा तो इधर भी ए होगा, बोलो जरा। इधर अगर एरिया ए है तो एरिया इधर भी ए होगा। ये बात समझ में आने लग रही होगी आप लोगों को। अब हमसे क्या बोला जा रहा है, difference between the area of parallelogram. A B P D का एरिया कितना होगा, टू ए हमारे अकॉर्डिंग। डिफरेंस लेना है, बीपीसी का एरिया कितना होगा, ए, टू ए माइनस ए का डिफरेंस कितना दिया है, टेन दिया है। तो यहां से ए का वैल्यू कितना आ गया, टेन आ गया। ट्रैपीजियम एबीसीडी का एरिया पूछा है, A plus A plus A, three A होगा, ए का वैल्यू टेन है, पूरे ट्रैपीजियम कह रहे हो तो थ्री होगा ना, ये एरिया ए है, ये एरिया ए है, ये भी एरिया ए है, ए का वैल्यू टेन तो थ्री का वैल्यू थर्टी सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर स्क्वायर, मीटर है तो मीटर स्क्वायर, देख लेना जो भी होगा, खत्म। <laughs> ट्वेंटी वन क्वेश्चन, ठीक है। चलिए आई होप ये बात आपको समझ में आ रही होगी। बड़ा ही इजी क्वेश्चन था लिटरली। अगर कैट ट्वेंटी वन में कोई बच्चा Geometry के क्वेश्चन छोड़ के आया है तो उसको खुद पे शर्म आनी चाहिए, ठीक है। चलिए तो अगली वीडियो में हम लोग फिफ्थ और सिक्स्थ क्वेश्चन करेंगे Geometry का, ठीक है।